सभी प्यारे व्यूअर्स का वार्म वेलकम है Y D your English tutor पे। मेरा नाम है अमन बहल। आगे बढ़ेंगे पंक्चुएशन पार्ट टू के साथ। पिछले पार्ट में मैंने आपको डिटेल में कोमा को करवा दिया है, कब, कहाँ, कैसे और क्यों कोमा लगेगा, ये आप लॉजिक के साथ सीख चुके हैं। मेरे ख्याल से दस रूल थे, एक रूल बाकी है कोमा का जो इस पार्ट में आप मेरे साथ कर लेंगे। तो इस पार्ट में कोमा आ जाएगा, बाकी बचा हुआ साथ में पंक्चुएशन के दूसरे सभी साइंस को भी कवर करने वाले हैं। जैसे कि इसमें आ जाएगा कॉलम, सेमी कॉलम, हाइफन, बड़ा वाला डैश, Apostrophe और साथ में कैपिटलाइजेशन, कब किस वर्ड को किस लेटर को बड़ा करना है और कब छोटा करना है। सबका सब डिटेल्ड के अंदर है। आपको पता है मेरा कंटेंट इस तरह से बनाता हूँ मैं, चाहे टाइम बहुत लगे लेकिन इसमें एक भी कॉन्सेप्ट छूट नहीं रहा और इसके बाद किसी बुक को खोलने की आपको ज़रूरत भी नहीं है, है ना। आराम से सीखो और अप्लाई करना शुरू कर दो आज से ही। चलिए शुरू कर लें, थोड़ी लंबी वीडियो है, आराम से दो सीटिंग्स में इसको बैठ करके देखना। आ, ये वीडियो हमारे राइटिंग स्किल्स के कोर्स का पार्ट है, मेंबर्स के लिए ऐप पे ये वीडियो पहले ही आ चुकी है, आपको अब यूट्यूब पे मिल रही है। अगर पूरा कोर्स राइटिंग स्किल्स का आप चाहते हो तो अपनी ऐप को डाउनलोड कर लेना, your English tutor play store और आईओएस दोनों पे अवेलेबल है। ऐप के अंदर ही ऊपर आपको कोर्स मिलेगा, बेसिक से एडवांस इंग्लिश राइटिंग स्किल्स, किसी भी एग्जाम के लिए कैसे लिखा जाए। पंक्चुएशन सीख रहे हो ना, इसके अलावा बाकी सारे कॉन्सेप्ट भी उसी कोर्स में कवर हैं, कॉन्सेप्चुअल भी और प्रैक्टिकल भी। कोर्स की कीमत है एट हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़। इस कोड को लगाएंगे फाइव ट्वेंटी फाइव में आपको मिल जाता है, इसका फ़ायदा ले लेना। कोई भी क्वेरी हो रिलेटिंग टू कोर्स, इस नंबर पे आप मुझे व्हाट्सअप करें, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। चलिए सबसे पहले कोमा गाइड का लास्ट पार्ट था नरेशन। नरेशन क्या होता है, अगर आपको थोड़ा बहुत आइडिया है तो ठीक है, नहीं तो मैं समझा देता हूँ। इस तरह के सेंटेंसेस को बोलते हैं narration. We have won the match, हम मैच सीख जो है जीत चुके हैं। सेड द कैप्टन, कैप्टन ने ऐसा कहा। The captain said we have won the match, captain ने बोला we have won the match. तो दो तरीके से एक ही बात को लिखा गया है। जो आप बीच में देख रहे हो ना, ये वाला, ये पूरा का पूरा कहलाता है, क्या कहलाता है ये, डायलॉग। इसको डायरेक्ट स्पीच भी बोलते हैं, ठीक है। जो आप यहाँ से कोटेशन मार्क्स, इनको बोलते हैं कोटेशन मार्क्स, इनके बीच में जो दिख रहा है ये क्या कहलाता है, डायलॉग। और जो बाहर रखा गया है इसको बोलते हैं टैग या फिर नरेशन, ठीक है, टैग या फिर नरेशन। तो बेसिक सा आपने स्ट्रक्चर देख लिया है नरेशन के, डायरेक्ट इनडायरेक्ट के जो सेंटेंसेस होते हैं उनको कैसे लिखा जाता है। अब अपने इसको देखेंगे इसमें पंक्चुएशन के क्या रूल्स होते हैं, और बहुत आसान है। देखो फर्स्ट केस सिनेरियो क्या होता है, आपको नरेशन कुछ इस तरह का मिलेगा, we have won the match, पहले लिखा होगा आपके पास नरेशन, पहले आपके पास लिखा होगा डायरेक्ट, है ना, डायलॉग, और उसके बाद में आएगा टैग यानी कि नरेशन सेट द कैप्टन. पहले डायलॉग और बाद में बाद में नरेशन। इस तरह के सेंटेंस स्ट्रक्चर के अंदर आपको तीन रूल्स फॉलो करने हैं अपने जो है पंक्चुएशन के। रूल नंबर वन, आपको फर्स्ट जो लेटर है आपके डायलॉग का हमेशा कैपिटलाइज्ड रखना है। देख रहे हो यहाँ पे डब्ल्यू को बड़ा रखा हमने, ठीक है। First letter will always be capitalised. Rule number two, आपका जो कॉमा है ना कहाँ लगेगा? बिल्कुल डायलॉग जहाँ खत्म हो रहा है ना बिल्कुल उसके बाद। और ध्यान क्या देना है, विद इन कोटेशन इसको लगाना है। अगर इस कॉमा को आप यहाँ से मिस कर रहे हैं और कुछ लोग गलती करते हैं उसको यहाँ लगा देते हैं, तो दोनों ही गलत है। कॉमा आएगा हमेशा डायलॉग के बीच में और डायलॉग के मार्क्स के बीच के अंदर ही आएगा, बाहर नहीं निकालना है। और तीसरा, सेंटेंस को फुल स्टॉप देना है बिल्कुल लास्ट के अंदर। यहाँ पे फुल स्टॉप मत लगाया ना, इस कॉमा की जगह पे फुल स्टॉप मत लगाया ना, फुल स्टॉप बिल्कुल एंड में आएगा। सिंपल है ना। सबसे पहला काम क्या, डायलॉग का सबसे पहला लेटर रहेगा कैपिटलाइज्ड। दूसरा काम क्या, डायलॉग में रहेगा एक कॉमा, और कॉमा कहाँ आएगा? बिल्कुल डायलॉग खत्म होते ही कोटेशन मार्क से बिल्कुल पहले। और तीसरा क्या, फुल स्टॉप आएगा बिल्कुल लास्ट में पूरे सेंटेंस के। अब ये तो था केस नंबर वन, बिल्कुल सिंपल। अब थोड़ा सा अपने ऊपर लाते हैं। कभी-कभी आपको ऐसा देखने को मिलेगा कि जो आपका डायलॉग है वो नरेशन के बाद में रखा हुआ है। डायलॉग जो है टैग के यानी नरेशन के बिल्कुल बाद में रखा हुआ है। इस केस में रूल्स अपने वैसे ही रहने वाले हैं, ध्यान से समझना। रूल नंबर एक तो वही है, आप जो है डायलॉग का पहला लेटर, पहला वर्ड का पहला लेटर, ये तो कैपिटलाइज करने ही वाले हो, इसको तो आप भूलने वाले नहीं हो। रूल नंबर दो, अब यहाँ पे जो कॉमा लगेगा ना, अब यहाँ पे जो कॉमा लगेगा वो लगेगा इससे पहले, और कहाँ लगेगा? टैग के बाद, कोटेशन मार्क्स के बाहर, आउटसाइड रहेगा, अंदर नहीं लगेगा। यहाँ मत लगाया ना, नहीं सोच रहे हो मैं यहाँ लगाया था, सर ने बताया हुआ अंदर, अंदर तब लगता है जब बाद में आ रहा हो, जब पहले आ रहा हो ना तो बाहर निकाल देना उसको सेड के बिल्कुल बाद, यानी कि टैग के बाद। और तीसरा, जो फुल स्टॉप आपका आ रहा था वो भी, भी लास्ट में आएगा, लेकिन वो आएगा कोटेशन मार्क्स के अंदर। क्लियर है? सेकंड सिनेरियो ये, बाद में समरी दे दूंगा इन तीनों की मैं, पहले देखते जाओ, है ना। अब आएगा थर्ड सिनेरियो जो होता है महज एडवांस, है ना, निहायती एडवांस जो होता है थर्ड सिनेरियो। कभी-कभी आपको नरेशन टूटा हुआ मिलेगा, डायलॉग जो है आपका टूटा हुआ मिलेगा। जैसे ये देखो, we won the match said the captain as expected. देखो पूरा डायलॉग ऐसा है, we won the match as expected, हमने मैच को जीत लिया है जैसा हमने सोचा था, है ना। तो पर इसमें क्या हुआ, सेंटेंस में आपका डायलॉग जो पा-, दो पार्ट्स में टूटा हुआ है और जो टैग है ना वो बिल्कुल बीच में आ रहा है। पहले डायलॉग का फर्स्ट पार्ट, बीच में क्या आएगा, टैग आएगा, और फिर क्या आएगा, डायलॉग का सेकंड पार्ट। अब इसमें रूल्स अपने वही हैं। रूल नंबर एक, जहां पे डायलॉग शुरू हो रहा था उसके फर्स्ट लेटर को आपको कैपिटलाइज करना है, ठीक है, कर दिया। इसको नहीं करना है, याद रखना, जहां पे शुरू हुआ था डायलॉग अभी भी वहीं पे कैपिटलाइजेशन कर रहे हैं। ये पूरा ही एक ही डायलॉग तो है ये, हमने इसको दो पार्ट्स में डिवाइड किया है बस, है ना। तो इसके बीच में जो है आप यहाँ पे कैपिटलाइजेशन मत दे के आना, शुरू में ही देना है। रूल नंबर दो, कोमा तो देना ही है। कहाँ देना है कोमा? सबसे पहले कोमा देंगे यहाँ पे डायलॉग के अंदर, कोटेशन मार्क्स के अंदर। और दूसरा कोमा कहाँ आएगा? दूसरा सर इस बाद वाले डायलॉग से पहले आने वाले टैग के बाद।
फर्स्ट और सेकंड केस को मिक्स किया हुआ यहाँ पे और कुछ भी नहीं है, है ना। फर्स्ट केस में अंदर कोमा लगता था, सेकंड केस में बाहर लगता था, थर्ड केस में दोनों ही चीज़ हो रही हैं तो अंदर भी लग गया एक बाहर भी लग गया, है ना। और लास्ट में क्या करेंगे, लास्ट में सर वही करना है जो करते आए हो, अपना फुल स्टॉप लगाओगे और बिल्कुल कोटेशन मार्क्स के अंदर। आई थिंक क्लियर हो गया। बिल्कुल सिंपल भाषा में फॉर्मूला की तरह आपको बता दिया है नरेशन के अंदर कैसे आपको कोमा फुल स्टॉप को यूज करना है। फुल स्टॉप की जगह आपके क्वेश्चन के अंदर कोई इंट्रोगेटिव सेंटेंस हो तो आप यहाँ पे क्वेश्चन मार्क समझ लें, वो भी अंदर ही आने वाला है, चाहे फुल स्टॉप हो, चाहे इंट्रोगेटिव साइन हो, है ना, क्वेश्चन मार्क हो या एक्सक्लेमेशन मार्क हो, ये भी अंदर ही आएगा। इसको कभी भी इन कॉमास के बाहर मत निकाल करके आना। चलिए बढ़े आगे। तो ये तीन है नरेशन के रूल्स। नीचे कमेंट्स में फर्स्ट कमेंट में रखे हुए हैं इनके नोट्स, डाउनलोड कर लेना। अगर ऐप पे हो तो बिल्कुल वीडियो के नीचे इसके नोट्स रखे हैं, नोट्स को देख लोगे तो दिमाग में बैठ जाएगा। अब अपने मूव ऑन करते हैं नए टॉपिक्स पे। नरेशन आप सीख चुके हो, अब आ जाओ Apostrophe पे। चलो पहले कैपिटलाइजेशन आपको करवा देता हूँ। कभी-कभी आप देखोगे सेंटेंस में कोई लेटर बड़ा हो जाता है अचानक से, जैसे कहीं आपको एप्पल लिखा दिखा हुआ मिलेगा छोटा और कहीं एप्पल लिखा हुआ मिलेगा बड़ा। तो आपको चेक करना है इन रूल्स के जरिए कहाँ पे बड़ा लेटर यूज़ करें और कहाँ पे छोटा लेटर यूज़ करें। और बड़ा आसान है, सिंपल से रूल है सात, और मुझे लगता है सात में से पांच आप ऑलरेडी जानते हैं। आपके सामने लिख रहा हूँ, एक बार देखते जाओ, है ना। फिर एक एक रूल पे एक एक सेंटेंस बनाऊंगा ताकि प्रैक्टिकली आपके दिमाग में बैठ जाए। तो ये सर पांच रूल्स हैं, ये छठवां रूल है, ये आपका सेवन्थ रूल है। लास्ट के दो लेटर्स, दो रूल मुझे पता है आपको नहीं आते हैं, है ना, हो सकता है तीन भी ना आते हो, पर कोशिश करेंगे अब दिमाग में बैठ जाएं आपके। तो रूल नंबर एक से शुरू कर रहे हैं। हर सेंटेंस का पहला लेटर, हर सेंटेंस के फर्स्ट लेटर जो है, फर्स्ट वर्ड का जो फर्स्ट लेटर है, उसको हमेशा आपको कैपिटलाइज करना होता है। जैसे Irfan Khan was a great Bollywood actor. Irfan Khan एक बहुत ही महान, है ना, ग्रेट बॉलीवुड एक्टर था। अब देखो इरफान खान, ये पूरा सेंटेंस देख रहे हो ना, तो इसमें आई जो देख रहे हो आप छोटा लिखा हुआ है। सेंटेंस का पहला वर्ड है इरफान और उसका पहला लेटर है आई। रूल क्या कहता है, इस आई को बड़ा होना चाहिए। तो मैं क्या करूंगा, इसको ना लिख करके मैं लिख करके आऊँगा बड़े आई के साथ, Irfan Khan was a great Bollywood actor. I think simple सा रूल है, आप जानते हो। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। ये जो सेकंड आपने देखा ना, ये भी गलत है। क्यों गलत है? आपका रूल नंबर दो ये कहता है कि कभी भी कोई प्रॉपर नाउन आपको किसी भी सेंटेंस में मिले, किसी भी पोजीशन में, चाहे शुरू में मिल जाए, चाहे लास्ट में मिल जाए, चाहे बीच में मिल जाए, कोई ये चीज़ मैटर करती नहीं है। मैटर ये करता है कि जो भी प्रॉपर नाउन है हमेशा उसका फर्स्ट लेटर जो है, उसका फर्स्ट लेटर हमेशा कैपिटलाइज होगा। तो मैं क्या करूँगा, ये बॉलीवुड आप देख रहे हो एक प्रॉपर नाउन है। बॉलीवुड किसका नाम है? इंडियन फिल्म इंडस्ट्री का।
ठीक है? अगर यूएस की फ़िल्म इंडस्ट्री की बात करें तो उसका नाम होता है हॉलीवुड, है ना? हॉलीवुड। तो जितने भी प्रॉपर नाउन्स है, ताजमहल है, एफिल टावर है, हिमालयाज है, यूरोप है, ऑस्ट्रेलिया है, जगहों के नाम है, प्रॉपर नाउन आप जानते हैं, बेसिक ग्रामर में आप सीख चुके हैं, ठीक है? खास चीज़ें, यूनिक चीज़ें दुनिया में। तो जो यूनिक चीज़ों के नाम है, जितने भी प्रॉपर नाउन्स हैं, उन सभी का फ़र्स्ट लेटर आपको कैपिटलाइज करना होता है। ये सेकंड वाला सेंटेंस गलत है, बॉलीवुड का बी करेंगे बड़ा, और इस तरह से ये सेंटेंस आपका होगा सही। रूल नंबर दो। अब आ जाओ रूल नंबर तीन पे। रूल नंबर तीन ये कहता है प्रॉपर नाउन, प्रोनाउन लिख कर लेना इसको, प्रॉपर प्रोनाउन, इसको आप प्रोनाउन ही कर लेना ना, प्रोनाउन, पर्सनल प्रोनाउन लिख लेना इसको, ठीक है। पर्सनल प्रोनाउन जो आई है ना, आई, ये हमेशा कैपिटलाइज्ड होगा, ध्यान देना, चाहे बीच में हो, चाहे शुरू में हो, चाहे लास्ट में हो। पर्सनल प्रोनाउन जो आई है, जो आई है हमेशा बड़ा लिखा जाता है, कभी भी छोटा आई नहीं लिखा जाता। अगर मैं की बात की जा रही है, यानी कि आई की, है ना, मैं। अब देखो कैसे, I have been working with a bank for two years, मैं एक बैंक के साथ दो सालों से काम कर रहा हूँ। सेंटेंस गलत है। आप बोलोगे सर शुरू हो रहा था, सेंटेंस शुरू हो रहा था, पहला लेटर पहला वर्ड आपने कैसे छोटा कर दिया, तो मैं बड़ा कर देता हूँ इसको। I have been working with a bank for two years, ये करेक्ट है ना। अब देखो ये सेंटेंस थोड़ा दूसरे तरीके से लिखते हैं। मान लीजिए ऐसा लिखूं, the bank offered a very low salary so I resigned. Bank एक बहुत ही कम सैलरी को ऑफर करता था इसलिए मैंने रिजाइन कर दिया। देखो पहला लेटर तो हमने बड़ा कर दिया, टी बड़ा किया हुआ है रूल नंबर एक के हिसाब से, लेकिन सेंटेंस ये गलत है, क्योंकि मैंने आपको यही बताया कि पर्सनल प्रोनाउन आई जो है, जो मैं की बात करता है, ये कहीं भी आ जाए, चाहे शुरू में चाहे बीच में, ये हमेशा कैपिटलाइज्ड होता है, इसलिए सेंटेंस ऐसा बनेगा, the bank offered a very low salary so I resigned. समझ गए? समझे नहीं? आई कहीं भी आ जाए बड़ा कर देना है, सिंपल सा रूल है। अब थोड़ा सा दिमाग पे आपको जोर डालना है और मुझे बताओ ये कोमा यहाँ पे क्यों लगा हुआ है। पिछले पार्ट में बड़े अच्छे से करवा दिया डिटेल में आपको, है ना। अब दिमाग में ये नहीं आना चाहिए सर भूल गए, ये कोमा यहाँ पे क्यों लगा हुआ है, अभी कमेंट्स पे अपडेट करो, मैं खुद ही बता दूंगा आगे जाके वीडियो में, आपको पता लग जाएगा सही है गलत है। डालो ज़रूर, कोशिश किया करो, है ना। चलो अ, अब कैपिटलाइजेशन क्या आ जाओ चौथे रूल पे। सारे के सारे एक्रोनिम्स या एब्रीविएशंस जो हैं वो हमेशा कैपिटलाइज्ड होते हैं। एब्रीविएशन या एक्रोनिम क्या होता है, जिसको हिंदी में बोलते हैं अपने, या आसान इंग्लिश से बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म, है ना। जैसे आपने सुना कहीं पे R B I, R B I, तो ये आर बी आई कोई चीज़ नहीं है, इसका पूरा नाम है the reserve, reserve bank, bank of India.
ठीक है ना। तो ये आरबीआई जो आप देख रहे हो ये एक शॉर्ट फॉर्म है, यानी कि इंग्लिश में बोला जाता है इसको एक्रोनिम या बोला जाता है एब्रीविएशन। तो आरबीआई कभी भी ऐसा लिख करके आप नहीं आ सकते। एब्रीविएशन शॉर्ट फॉर्म हमेशा कैपिटलाइज होती है, आर बी बड़ा, बी भी बड़ा और आई भी बड़ा। कुछ सेंटेंसेस के जरिए समझते हैं इसको। मान लीजिए मैं ऐसा बोला the movie is now available on DVD, ये मूवी अब डीवीडी पे अवेलेबल है, सेंटेंस गलत है। डीवीडी इसको क्या बोलते हैं, फुल फॉर्म क्या होती है डीवीडी की? डिजिटल, डी से तो डिस्क होता है, बीच में देख लेना, शायद वर्सेटाइल होता है ना, वर्सेटाइल। सीडी को बोलते हैं कॉम्पैक्ट डिस्क, ये भी एक शॉर्ट फॉर्म है। डीवीडी को बोलते हैं डीवीडी डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क बोलते हैं ना, देख लेना इसकी शॉर्ट फॉर्म फुल फॉर्म क्या होती है। तो जो भी है फुल फॉर्म तो इसकी है ना, ये तो हमें पता है। तो डीवीडी को आप छोटा लिख के आए हो, सेंटेंस गलत है, कैसे सही करें? बड़ा आसान है, डीवीडी को बड़ा कर दो। The movie is now available on a DVD. वैसे ही interest rates have been cut by the RBI, RBI ने इंटरेस्ट रेट को कट कर दिया है, सेंटेंस गलत है। अभी बताया ना आरबीआई की फुल फॉर्म लिखोगे, फुल फॉर्म लिखोगे तो ये शॉर्ट फॉर्म बन गई, शॉर्ट फॉर्म छोटी हो नहीं सकती, तो क्या लिखो, interest rates have been cut by the बड़ा वाला आरबीआई। चलो अब थोड़े एडवांस रूल्स हैं, पांचवा रूल आ जाओ। सभी के सभी टाइटल्स को हमेशा बड़ा रखा जाता है। देखो टाइटल्स क्या होते हैं, ध्यान से समझना। The director reports to the chairman of the company. Director जो है कंपनी के चेयरमैन को रिपोर्ट करता है। अब देखो डायरेक्टर क्या है, एक टाइटल है। टाइटल को हिंदी में बोलते हैं उपाधि, ठीक है ना। अब आप यूँ मत बोलना सर छोटी कंपनी का डायरेक्टर हुआ तो फिर क्या उपाधि हुई, है ना। मान लो वो कंपनी डूब गई है, फिर का डायरेक्टर है, चेयरमैन का चेयरमैन है, मान लो सर बड़ा गरीब चेयरमैन हो, वो कंपनी बड़ी गरीब हो, कोई फर्क नहीं पड़ता इस चीज़ से। टाइटल तो टाइटल है, चाहे प्राइम मिनिस्टर हो कंट्री का या किसी दुकान का एक मैनेजर हो छोटी सी किराने की, टाइटल तो टाइटल है, उपाधि तो उपाधि है, बड़े छोटे की कोई बात नहीं है। तो जब भी आपको उपाधि मिले, टाइटल मिले, टाइटल में गलती यही देखनी है आपको, ध्यान करनी है कि टाइटल का पहला लेटर हमेशा बड़ा रखा जाएगा। तो यहाँ पे डायरेक्टर भी गलत है, चेयरमैन भी गलत है, पूरा सेंटेंस गलत है। एक्चुअली सेंटेंस कुछ इस तरह का बनना चाहिए जहाँ पे डी भी कैपिटलाइज्ड हो और सी भी कैपिटलाइज्ड हो। तो ये पांचवा रूल है टाइटल्स के लिए। कुछ और टाइटल्स मैं आपको बता देता हूँ, जैसे मैनेजर बताया मैंने आपको, है ना, जैसे पीएम हुआ, प्रेसिडेंट हुआ, होम मिनिस्टर हुआ। होम मिनिस्टर भी एक टाइटल है, तो होम का एच बड़ा, मिनिस्टर का एम बड़ा, है ना। फाइनेंस मिनिस्टर है तो फाइनेंस मिनिस्टर का एफ बड़ा, मिनिस्टर का एम बड़ा। कोई भी टाइटल हो बस बड़ा रखना उसको, इतना ध्यान रख लो अपने दिमाग में। आ जाओ नेक्स्ट रूल पे। हेडलाइंस और हेडिंग्स हमेशा आपको रखनी होती है किसमें, कैपिटलाइज्ड, है ना। दिखा देता हूं आपको कैसे करोगे। Men are from Mars, women are from Venus is a book written by American author and relationship counsellor John Gray. ये किताब का नाम है, क्या नाम है? Men are from Mars, women are from Venus, 1992। हो सकता है ये कोई डॉक्यूमेंट्री का नाम होता है, हो सकता है ये किसी फिल्म का नाम होता, मूवी का नाम होता, हो सकता है किसी मैगजीन का नाम होता, ठीक है, हो सकता है किसी न्यूज़पेपर आर्टिकल की हेडलाइन होती है। समझ पा रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? किताबों के नाम, मैगजीन्स के नाम, मूवीज़ के नाम, डॉक्यूमेंट्रीज के नाम, न्यूज़पेपर की हेडलाइंस, ये सब कहलाते हैं हेडिंग्स या टाइटल्स। हेडिंग या टाइटल्स को हमेशा कैपिटलाइज रखा जाता है। ये सेंटेंस गलत है क्योंकि एम तो बड़ा कर दिया, आर का ए छोटा है, एफ का एफ छोटा है, मार्स का एम तो बड़ा कर दिया, वीमन का डब्ल्यू छोटा है, आर का ए छोटा है। तो क्या करें सर, इसको कर दो बड़ा। और एक चीज़ का ध्यान रखना, अभी बता देता हूँ, पहले पूरा सेंटेंस देखो। ध्यान ये रखना है, हेडिंग्स के अंदर कभी भी प्रेपोजिशन को यहाँ रख, लिखना रह गया यार, पता नहीं कैसे मैंने लिखा तो था, निकल गया वो। हेडिंग्स में हमेशा प्रेपोजिशन को स्मॉल रखा जाता है। तो मैन आर फ्रॉम मार्स में सब कुछ बड़ा कर दिया, फ्रॉम का एफ छोटा रखा है। विमेन आर फ्रॉम वीनस, वीनस में सब कुछ बड़ा रख दिया, लेकिन फ्रॉम का एफ छोटा रखा है। तो प्रीपोजिशन जो है ना, बाय, विद है ना, फ्रॉम, एट, ऑन, ये सब के सब प्रेपोजिशन का फर्स्ट लेटर हेडिंग्स में भी हमेशा छोटा रहता है। ऐड कर दूंगा मैं नोट्स के अंदर, है ना, प्रेपोजिशन याद रखना छोटी और हेडिंग के बाकी सभी लेटर हमेशा बड़े। ये हो गए छह रूल्स आपके। अब सातवां रूल थोड़ा एडवांस्ड है, ध्यान से समझो। जब भी कोई प्रॉपर नाउन के साथ में कोई कॉमन नाउन आ जाए जुड़ा हुआ उससे, तो वो कॉमन नाउन भी प्रॉपर नाउन की तरह ट्रीट होगा, उस कॉमन नाउन का पहला लेटर भी बड़ा रखा जाएगा। ध्यान से समझो कैसे। The river Ganga is sacred to Indians. सबसे पहले आपने देखा इसमें द बड़ा किया हुआ है, सेंटेंस यहाँ से शुरू हो रहा है, फर्स्ट लेटर करेक्ट है। गंगा एक प्रॉपर नाउन है, गंगा, यमुना, सरस्वती, नील, अमेजोन सब नदियों के नाम है, पहाड़ों के नाम, नदियों के नाम, जगहों के नाम, इंसानों के नाम, सबके नाम जो है यूनिक होते हैं, प्रॉपर नाउन्स होते हैं। तो जी भी बड़ा है। और रिवर क्या है, एक कॉमन नाउन है। कॉमन नाउन मतलब नदी है, है ना, नदी का कुछ नाम तो दिया नहीं हुआ हमने, कोई भी नदी हो सकती थी, है ना, रिवर तो एक कॉमन नाउन होता है। लेकिन क्या हुआ यहाँ पे सर, हुआ यहाँ पे कि कॉमन नाउन जो है ना, ये एक प्रॉपर नाउन के साथ में आया हुआ है और प्रॉपर नाउन के साथ मिला हुआ है। इसका नाम, इस पूरे इस पूरी सेंटेंस का मीनिंग ये है, गंगा नदी जो है हिंदुओं के लिए या इंडियंस के लिए बहुत सेक्रेड है, बड़ी ही पवित्र है, ठीक है। तो अब फॉर्मूला यही कह रहा है कि कॉमन नाउन है ना, ये प्रॉपर नाउन का पार्ट बन चुका है। अब ये सेंटेंस गलत है, इस गलत होने की वजह से आप क्या करोगे, आर को बड़ा करोगे, the river Ganga is sacred to Indians. समझ गए? एक और सेंटेंस बताता हूं मैं, देखो ध्यान से। The Ganga is a sacred river. यहाँ पे क्या हुआ, टी तो बड़ा है, जी बड़ा है, ये दोनों तो ठीक कर दिया आपने, ये रिवर छोटा कर दिया आपने। अब आप पूछोगे सर ये बड़ा नहीं करना था क्या? नहीं करना था। इस रिवर के आजू बाजू में कोई प्रॉपर नाउन नहीं है। अब ये रिवर एक कॉमन नाउन की तरह बिहेव कर रही है, फॉर्मूला यही है, कॉमन नाउन प्रॉपर नाउन आजू बाजू में आए, दोनों का कंबाइंड एग्जिस्टेंस हो तो कॉमन नाउन का पहला लेटर बड़ा कर दोगे। लेकिन इस केस में कॉमन नाउन अकेला आ रहा है, आ रहा है इसके लिए बिल्कुल आ रहा है, लेकिन इसके आजू बाजू में प्रॉपर नाउन नहीं है, तो यहाँ पे ये बिल्कुल करेक्ट है, आर छोटा ही करके आना। तो ये बहुत लोगों की कन्फ्यूजन होती है, सर कहीं पे तो रिवर गंगा में आर बड़ा देखा था, कहीं छोटा देख लिया, तो यही रीज़न है, सिंपल सा, दोनों का साथ में होना ज़रूरी है। अब देखो इसके ऊपर मैं आपको एक एडवांस कॉन्सेप्ट बताता हूँ, आप इसको न्यूज़पेपर में बहुत बार देखोगे। The Indian government has banned plastic bags. The बड़ा है पहला लेटर, इंडियन बड़ा है, इंडिया एक प्रॉपर नाउन है, प्रॉपर नाउन से ही इंडियन नाम का प्रॉपर एडजेक्टिव बनाया है, तो प्रॉपर नाउन से बनने वाले कोई भी वर्ड होते हैं वो हमेशा कैपिटलाइज किए जाते हैं, है ना। इंडिया हो इंडियन हो, हमेशा कैपिटलाइज ही होगा। गवर्नमेंट क्या है, कॉमन नाउन है, लेकिन दोनों मिल गए, कॉमन नाउन प्रॉपर नाउन मिल गए, दोनों का कंबाइंड एग्जिस्टेंस है भारत सरकार। अब क्या करना है सर, इस जी को छोटा नहीं रख सकते, तो क्या करें, इसको कर दो बड़ा। The Indian government has banned plastic bags. अब देखो इसको अप्लाई कैसे किया जाता है न्यूज़पेपर्स में। न्यूज़पेपर वाले पता है क्या लिखते हैं, वो ऐसे लिख देते हैं the government has banned plastic bags. यहाँ पे ये गवर्नमेंट इंडियन ना होने के बावजूद, इंडियन ना होने के बावजूद यहाँ पे ये गवर्नमेंट इंडियन गवर्नमेंट के लिए आ रहा है, समझ रहे हो। ये गवर्नमेंट कोई कॉमन नाउन नहीं है, ये द गवर्नमेंट लगा करके न्यूज़पेपर वाला क्या कर रहा है, अपनी जगह बचा रहा है। यहाँ पे बीच में से इंडियन निकाल दिया उसने, है ना। तो वो क्या करेगा, रूल को अभी भी फॉलो करेगा और इस गवर्नमेंट को बड़ा लिख करके आएगा। तो कंफ्यूज नहीं होना है, सर रिवर अकेली थी तो जी छो, आर छोटा किया तो गवर्नमेंट भी अकेली है। ध्यान देना भाई, ये द लगा हुआ आगे प्रॉपर नाउन की तरह ट्रीट करवाने हैं, इंडियन गवर्नमेंट की बात हो रही है, न्यूज़पेपर इंडिया का न्यूज़पेपर है, वो द गवर्नमेंट लिख रहा है तो वो कहना चाह रहा है कि द इंडियन गवर्नमेंट की बात कर रहा हूँ मैं, बस उसने बीच में इंडियन नहीं लिखा क्योंकि वो उसने अपना स्पेस जो है सेव करना था, तो स्पेस को सेव करते हुए रूल को नहीं भूला, वो अभी भी जी को बड़ा करके आया है, the government has banned plastic bags. निकल गई यहाँ पे आपकी कंफ्यूजन, क्यों जी बड़ा आएगा। चलो ये सर हो गया आपका कैपिटलाइजेशन पूरा। नेक्स्ट टॉपिक पे मूव ऑन करते हैं। सारे टॉपिक सारे कैपिटलाइजेशन के सारे के सारे समरी मैं आपको यहाँ दे देता हूँ। नोट्स को डाउनलोड कर लेना, नोट्स में से देखोगे और क्लैरिटी आएगी। चलो Apostrophe, Apostrophe आप जानते हो ना, ऐसे लग जाती है ऊपर, इसको कैसे यूज़ करना है फटाफट देख लेते हैं। मान लीजिए आपसे ऐसा कोई बोले मोहन के चैलेंजेस, यानी मोहन की चुनौतियाँ, मोहन के पास जो जो चुनौतियाँ हैं जीवन में तो मोहन के चैलेंजेस हो गए। इसको इंग्लिश में लिखना हो तो बड़ा आसान है, पहले लिख दो मोहन और फिर लगा दो एक Apostrophe और फिर लगा दो एक एस। इसका मतलब हो गया मोहन्स, इसका मतलब होता है मोहन, मोहन का, ठीक है, मोहन का। तो मोहन का यानी मोहन के आगे लिख दिया आपने चैलेंजेस। समझ में आया? Apostrophe ऐसे यूज की जाती है किसी का पजेसिव बनाने के लिए।
अब इसमें थोड़े एडवांस कॉन्सेप्ट करेंगे अपने, ये पजेसिव तो आपको बनाना आता है। अब देखो इसको लिखने का एक और तरीका था। क्या तरीका था सर? आप लिखेंगे द चैलेंजेस ऑफ मोहन, समझे मेरी बात को? मोहन्स चैलेंजेस और द चैलेंजेस ऑफ मोहन एक ही बात है, ये भी ठीक है और ये भी ठीक है। आप चाहो तो इसको यूज़ कर लो, चाहो तो इसको यूज़ कर लो, कोई नहीं रोकेगा, दोनों का मतलब एक ही है। अब इसको थोड़ा आगे बढ़ाते हैं। मान लीजिए कोई ऐसा बोले आपको टेक्नोलॉजी के चैलेंजेस, अब मोहन नहीं है, अब है टेक्नोलॉजी, तो मैं इसको कैसे लिखूंगा? वही काम करना है, टेक्नोलॉजी Apostrophe एस और लिख दूंगा चैलेंजेस। और दूसरा तरीका क्या है? द चैलेंजेस ऑफ टेक्नोलॉजी, है ना। ये द ज़रूर लगाना, ये द ज़रूर लगाना, ये ऑलरेडी मैं आपको करवा चुका हूँ द वाले चैप्टर में, जब मैंने आर्टिकल पढ़ाए थे बेसिक ग्रामर का, अगर आप देख रहे हो पूरी Playlist को। द इसलिए आया क्योंकि ऑफ से दो नाउन जुड़ चुके हैं एक साथ। जब भी ऑफ से दो नाउन जुड़ते हैं तो पहले वाले नाउन के पहले एक आर्टिकल होना चाहिए, अगर कोई आर्टिकल नहीं है तो द आपको लगाना ही है। तो द चैलेंजेस ऑफ टेक्नोलॉजी। अब दिक्कत क्या है सर इसमें? सेकंड वाला तो ठीक है लेकिन फर्स्ट वाला गलत है। अब आप बोलोगे सर मैं कैसे डिसाइड करूं, मोहन्स तो आपने सही बोल दिया, टेक्नोलॉजी आप गलत बोल रहे हो, ऐसा कैसे? तो बड़ा आसान सा है फॉर्मूला इसका। आसान सा फॉर्मूला ये है कि टेक्नोलॉजी ना तो आदमी है, वो मैन है, ना वुमन है, इसको बोलते हैं न्यूट्रल नाउन, न्यूट्रल नाउन, ठीक है ना। आ, हिंदी में क्या बोलते हैं इसको? आ, देख लेना है ना, पुल्लिंग स्त्रीलिंग और तीसरा कौन सा होता है वो वाला है ये। तो ये न्यूट्रल नाउन वो होते हैं जिनका ना मैन ना वीमेन, कोई भी लिंग या कोई भी जेंडर नहीं होता। मोहन तो आदमी है, सरिता लड़की है, टेक्नोलॉजी ना आदमी है ना औरत है। तो न्यूट्रल नाउन जो है वो पजेसिव फॉर्म में यूज ना किए जाए। Neuter nouns are not used in possessive form. तो क्या करते हैं सर, न्यूट्रल नाउन को कभी ऐसे लिखना ही नहीं है, उनको ऐसे ही लिखा जाए। आपको बहुत जगह लिखा हुआ मिलेगा, गलत है टेक्निकली, शायद तो उस आदमी ने गलती से लगा दिया या भूल से लगा दिया, उसको रूल पता नहीं है, है ना। पर जहाँ भी लिखे दिखा हुआ आपको मिले कहीं न्यूट्रल नाउन तो आप समझ जाना है रूल फॉलो नहीं हुआ। अब इसमें कुछ एक्सेप्शंस हैं, वो आगे दिखाता हूँ आपको मैं। देखो जैसे मौत का दरवाज़ा, मौत का दरवाज़ा, मौत को बोलते हैं डेथ, दरवाजे को बोलते हैं डोर। तो मैं लिखूंगा डेथ्स डेथ्स डोर, या फिर the door of, the door of that, है ना, मौत का दरवाज़ा। ये सेकंड वाला भी ठीक है और फर्स्ट वाला भी ठीक है। अब इसको देखो, नेचर का गुस्सा, तो मैं लिखूंगा नेचर्स, नेचर्स गुस्सा मतलब एंगर या फ्यूरी, है ना, नेचर्स फ्यूरी या the fury, the fury of nature. आप बोलोगे सर ये वाला और ये वाला दोनों सही बता रहे हो, यहाँ पे डेथ्स डोर को भी सही बता रहे हो, यहाँ पे नेचर्स की फ्यूरी को भी सही बता रहे हो, ये तो न्यूट्रल नाउन है, नेचर का कोई लिंक थोड़े ना है, नेचर कोई विमेन थोड़े ना है, या नेचर कोई मैन थोड़े ना है, डेथ कोई मैन या विमेन थोड़े ना है, है ना। तो फिर यहाँ पे कौन सा एक्सेप्शन लगा दिया आपने न्यूटर को भी पजेसिव बना के। अब देख लो एक्सेप्शन क्या है, कुछ पर्सोनिफाइड न्यूटर्स हैं जिनको हमने वास्तव में एक जेंडर दिया हुआ है।
नेचर को हमने विमन मान रखा है है ना, इसलिए हम इसको बोलते हैं मदर नेचर। समझ लो आप, समझो इस चीज़ को, विजुलाइज करो। मदर नेचर तो सुना है ना बहुत बार। डेथ को हमने माना हुआ मैन, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेंथ रखने वाली है ना, अनप्लेजेंट थिंग है जो है डेथ। तो इसको हमने मैन से यानी कि पुल्लिंग से जो है इसको हमने कनेक्ट किया हुआ है। तो आपको न्यूटर नाउन्स जो पर्सोनिफाइड होते हैं, जिनको मैन या वुमन हम मान बैठे हैं अपनी शायरी के अंदर, अपनी किताबों के अंदर, अपने बोलने चलने के अंदर, उनको आप पर्सोनिफाई मान करके ऐसा बना सकते हो पॉजेसिव फॉर्म में। अब आपका काम क्या रह जाता है, ये सारे पर्सोनिफाइड नाउन्स को आप एक तरफ से एक लिस्ट में बना लें ताकि आप उनके ऊपर कंफ्यूज ना हो। तो इनको चार कैटेगरी में बांट सकते हैं। चार आपके सामने कैटेगरीज आ रही हैं। पहली है स्ट्रेंथ और वायलेंस वाली। ऐसे पर्सोनिफाइड नाउन्स जिनमें स्ट्रेंथ और वायलेंस है, इनको हम मैन का दर्जा देते हैं। मैन क्या है, स्ट्रेंथ और वायलेंस को ही समझ रहे हो ना, स्ट्रेंथ और वायलेंस को एम्बॉडी करता है मैन, है ना। तो मैनली जो ये चीज़ें हैं सारी की सारी पर्सोनिफाइड हैं, इनको Apostrophe एस से आप यूज़ करें। सन है, लव है, समर है, विंटर है, टाइम है, डेथ है, डेविल है, फॉर्च्यून है, फेट है, ड्यूटी है, कोड है और नेशन है। इनको आप ऐसे लगा सकते हो। फिर दूसरी कौन सी है जो वीमेन से एसोसिएट करते हैं हम ब्यूटी और जेंटलनेस से। कैसे, कौन कौन सी चीज़ें, moon, earth, ship, hope, nature, spring, autumn, liberty, justice, peace, mercy, ये सब जेंटलनेस की सारी की सारी जो है इंडिकेशंस हैं। तो इनको भी आप रखो आप भले जो है पॉजेसिव फॉर्म में। तीसरा है टाइम, स्पेस और वेट की यूनिट्स, जैसे वीक है, मंथ है, ईयर है, डे है, फुट है, पाउंड है। आप कहीं लिख दो in a week's time, in a week's period, है ना। तो जितनी भी मेजरमेंट है ना टाइम, स्पेस और वेट की, इन सभी को हम, इन सभी को हम पर्सोनिफाइड मानते हैं, इनको हम ऐसे बना सकते हैं। और लास्ट में बचे कुछ फिक्स फ्रेजेस, ये इंग्लिश में कुछ ऐसा समझ लो आप, ये ईडियम्स है। विट्स एंड, विट्स एंड का मतलब होता है समझ का दायरा। Mercy sake, heart's content, boat's crew, ये तीन चार फ्रेज ऐसे हैं जिनके अंदर आपको मर्सी का भी Apostrophe मिल जाएगा, बोट का भी मिल जाएगा पॉजेसिव, विट का भी मिल जाएगा और हार्ट का भी मिल जाएगा। हालांकि ये चारों न्यूटर नाउन्स हैं, हार्ट, विट, बोट और मर्सी। तो आपको इस, इस स्लाइड को ध्यान रखना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा बार बार। जब आप क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे आपको ये यही वर्ड्स दिखेंगे, बार बार दिमाग में बिठाओगे तो आपको इनको बार बार देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, है ना। एक बार शुरू में चार पांच बार नज़र मारोगे क्वेश्चन सॉल्व करते हुए, बाद में नहीं जरूरत पड़ेगी। चलो आगे बढ़ते हैं। Apostrophe आपका यहाँ पे पूरा हो गया है। एक छोटा सा कॉन्सेप्ट और बाकी Apostrophe का, बॉय का हॉस्टल, बॉय का हॉस्टल। तो मैं लिख सकता हूँ अ बॉयज हॉस्टल, ऐसा लिखूंगा ना, बॉय का हॉस्टल तो अ बॉयज हॉस्टल, या मैं ऐसा लिख सकता हूँ the hostel of a boy, ये भी ठीक है और ये भी ठीक है, है ना, बॉय का हॉस्टल। लेकिन मान लो बॉय एक ना हो, बॉय बहुत सारे हों, मान लो ऐसा हो बॉयज़ का हॉस्टल है ना, लड़कों का हॉस्टल, तो क्या करें भाई, बॉयज़ इसके आगे Apostrophe एस हॉस्टल या द हॉस्टल ऑफ बॉयज़, ऐसा ही होगा। सेकंड वाला ठीक है, फर्स्ट वाला गलत है।
अब आप पूछोगे ऐसा क्यों? अभी तो आपने सर बताया था बॉय तो लड़का होता है, लड़का तो वैसे भी मेल है, तो इसका तो हम बना सकते हैं, क्यों नहीं बनाया? तो बनाया है ना इसका, यहाँ नहीं बना सकते। क्यों नहीं बना सकते? रूल समझ लो। ऐसे सभी के सभी नाउन्स जिनके लास्ट में या तो एस आ रहा है या एस की आवाज़ आ रही है, ठीक है, जिनके लास्ट में एस आ रहा है या एस की आवाज़ आ रही है, और जनरली कौन से होते हैं? जो कि प्लूरल होते हैं। ज़रूरी नहीं है प्लूरल ही हो तभी ये रूल अप्लाई करना है, लेकिन प्लूरल के लास्ट में एस तो जनरली आता है ना, तो कोई भी ऐसा नाउन जिसके लास्ट में एस आता हो या एस की आवाज़ आती हो, अक्सर वो प्लूरल ही होता है ऐसे नाउन अक्सर। तो ऐसे नाउन्स को प्लूरल पजेसिव नहीं बनाते हैं। हम क्या करते हैं, सीधा सा तरीका है, इसका ये निकाल देते हैं। हम ऐसे ही इस पजेसिव के साथ में इसको बना के लिख देते हैं इस एस के बिना। अब ध्यान देना, ये जरूर लगाना है, इसको निकाल दिया पर ये जरूर लगाना है। अब ये किया क्यों, ध्यान से समझो। बॉयज और इसके आगे Apostrophe लगाया तो क्या बन गया, बॉयजिस। बॉयजिस अजीब सा वर्ड है ना, तो इंग्लिश में इसको अवॉइड करने के लिए इस आवाज़ को हम ये बॉयजिस का ये वाला निकाल देते हैं और Apostrophe लगा के बता रहे हैं कि हमने पजेसिव बनाया हुआ है, सिर्फ आवाज़ गलत ना आए मुंह से, इसलिए इस एस को निकाल के लिख रहे हैं। समझ गए? चलो अब इसको थोड़ा सा और एडवांस लेकर के आ रहा हूँ, बहुत लोगों की कंफ्यूजन होती है। जैसे स्टूडेंट्स की यूनियन, तो मैं लिखूंगा स्टूडेंट्स यूनियन, ये वाला जो एस है ये यहाँ पे नहीं आएगा, है ना, स्टूडेंट्स बहुत सारे हैं, पीछे एस ऑलरेडी आ रहा है, तो ये वाला एस लगाने की जरूरत नहीं है। या फिर लिख सकता हूँ the the union of students. लेकिन अगर ऐसा लिखा, ये दोनों सही हैं, लेकिन अगर ऐसा हो थॉमस का रूम, थॉमस का रूम, तो मैं क्या लिखूंगा, थॉमस Apostrophe और रूम। समझ रहे हो मेरी बात को? थॉमस Apostrophe रूम, क्योंकि लास्ट में थॉमस के एस आ रहा था तो इस एस को लगाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन कहीं कहीं आपको लिखा हुआ मिलेगा थॉमस इज रूम। अब यहाँ पे आपके दिमाग में कंफ्यूजन आएगी कि सर का रूल तो फेल हो गया, थॉमस के लास्ट में एस आ रहा था, फिर भी मैंने ऐसा देखा उसके बाद में पड़ा हुआ, तो ऐसा कैसे? तो इसका रूल बड़ा सिंपल सा है, दोनों ही ठीक है। द रूम ऑफ थॉमस लिखोगे तो सबसे अच्छा है, पहला भी ठीक है, सेकंड भी ठीक है और थर्ड भी ठीक है। रूल ये कहता है कि प्रॉपर नाउन के केस में, थॉमस एक आदमी का नाम है, प्रॉपर नाउन है, प्रॉपर नाउन के केस में थॉमस डिसाइड करेगा उसके लास्ट में क्या आएगा, ठीक है। आप नहीं बता सकते थॉमस को, स्टूडेंट तो प्रॉपर नाउन है नहीं, तो कोई स्टूडेंट दुनिया का नहीं कह सकता कि स्टूडेंट के लास्ट में क्या आएगा। स्टूडेंट तो सबके लिए आता है, लेकिन थॉमस तो थॉमस के लिए आया ना, थॉमस बताएगा मेरे लास्ट में क्या आएगा। तो थॉमस अगर ऐसा लिखना चाहे या कहीं ऐसा लिखा हो तो समझ लेना थॉमस ने चाहा था मेरा नाम ऐसे ही बनेगा। तो मॉरल ऑफ द स्टोरी, आप प्रीफर करेंगे इसको अगर आप लिखने जा रहे हैं, और कहीं ऐसा लिखा हुआ मिल जाए तो आंखें बड़ी बड़ी नहीं करनी है, आप समझ गए हैं थॉमस ने ऐसा चाहा था, बस यही आपको मैं समझाना चाह रहा हूँ, प्रीफर इसी को ही किया जाएगा।
तो Apostrophe सर पूरा हो गया आपका। और आ जाओ नया एक कॉन्सेप्ट देख लेते हैं Apostrophe का। प्रियंका और राहुल की रिपोर्ट, प्रियंका और राहुल की रिपोर्ट। तो मैं लिख सकता हूँ राहुल्स एंड प्रियंकाज रिपोर्ट, है ना। और या मैं ऐसा लिख सकता हूँ राहुल एंड प्रियंकाज रिपोर्ट। अब दोनों में आपको डिसाइड करना पड़ेगा कौन सा सही है, फर्स्ट वाला मानूं या सेकंड वाला मानूं। दोनों के Apostrophe लगाऊं क्योंकि है तो दोनों की, या फिर एक के लगा दूं क्योंकि एंड आ चुका है तो दोनों एक साथ हो गए। बस यही आपको समझना है। देखो दोनों सही है अपनी अपनी जगह है, दोनों का मतलब अलग अलग है। पहले का मतलब है राहुल और प्रियंका की खुद की अलग अलग रिपोर्ट्स हैं, और दूसरे का मतलब क्या है, राहुल और प्रियंका की एक ही रिपोर्ट है। यहाँ पे राहुल और प्रियंका है ना भाई बहन बनके एक साथ एक ही रिपोर्ट को बना रहे हैं। आगे बात समझ में? तो दोनों का मतलब, मतलब जो है ना अलग अलग है। आपको डिसाइड करना है सेंटेंस में कितनी रिपोर्ट्स हैं, कितने पोजीशंस हैं। अगर दोनों के सेपरेट हैं तो दोनों को पजेसिव दे दो, और अगर दोनों इकट्ठे मिलके काम कर रहे हैं एक ही चीज़ के ऊपर तो दोनों को सिंगल पोजीशन आपको देना है। ये कॉन्सेप्ट आपने बहुत बार देखा होगा, फिर मैं आपको एक बार रिवाइज करवा रहा हूँ क्योंकि Apostrophe की बात चल रही है। बाकी ये बहुत ही टुच्चा सा कॉन्सेप्ट है, आपने कई बार इसको सीख लिया है मुझसे ही, है ना। अ, अब इसमें गलती होती है, वो भी बड़ी टुच्ची सी गलती है, ध्यान से समझ लेना। ये हो गया double possession separate, double possessive मतलब सेपरेट पोजेशन, सिंगल पजेसिव मतलब शेयर्ड पोजेशन। दिक्कत ये होती है कभी कभी ऐसा लिखा हुआ मिलेगा आपको राहुल एंड प्रियंका रिपोर्ट, निहायत ही गलत है, इसका कोई मीनिंग नहीं निकलता। पोजेशन यहाँ तो सर आएगा ही आएगा, चाहे दुनिया इधर की उधर हो जाए। अब आपके पास जो चॉइस है ना वो ये है कि राहुल के लगाना है या नहीं लगाना। तो यहाँ वाला पोजेशन आप मिस नहीं कर सकते हो, ये तो लगाना ही पड़ेगा। ये लगाओ या ना लगाओ आपके मीनिंग के हिसाब से आपको चेक करना है। चलो अब आते हैं अपने Apostrophe पे कॉमन मिस्टेक्स। <clears throat> ये भी बड़ी कॉमन सी मिस्टेक है, इसलिए मुझे रखनी पड़ी। अपने आप से पूछ के मुझे बताओ, पहला डब्बा सही है, दूसरा बॉक्स सही है या तीसरा बॉक्स सही है? और एकदम है ना उससे बताना ईमानदारी के साथ, तीनों में से कौन सा पजेसिव प्रोनाउन बिल्कुल ठीक है, कौन से बॉक्स में आप चाहते हो कि वो सही है, बिल्कुल है ना, करेक्ट है। चलो बता देते हैं आपको। सर दूसरा भी गलत है, तीसरा भी गलत है, पहला वाला ठीक है। रूल क्या कहता है, पजेसिव प्रोनाउंस जो है ना, अब देखो मैं पजेसिव प्रोनाउन के अंदर नहीं घुसूँगा क्योंकि ग्रामर सीरीज में हो चुका है। Mine, ours, yours, hers, his, theirs, its, है ना, ये सब क्या है पजेसिव प्रोनाउंस। अक्सर ऑफ प्रेपोजिशन के बाद में इनको यूज़ किया जाता है। तो पजेसिव प्रोनाउंस जो हैं ये कभी भी ना तो Apostrophe लेते हैं ना आगे पोजेशन लेते हैं एस लगा के, क्योंकि ये खुद ही पजेसिव प्रोनाउंस हैं, इनके कोई चक्कर नहीं है, Apostrophe इनके कभी भी नहीं लगानी। तो आप कभी भी ऐसा नहीं लिखोगे योर्स ट्रूली, है ना, लेटर के नीचे लास्ट में लिखते हो ना योर्स सिंसियरली, योर्स ट्रूली, तो ये गलत है सर, ये बिल्कुल भी नहीं लिख के आओगे। आप ऐसा भी नहीं लिखोगे योर्स ट्रूली, यहाँ भी नहीं लिख करके आओगे। आप जो लिख करके आओगे वो होगा योर्स ट्रूली, एस को बिना Apostrophe के कनेक्ट करोगे और ऐसे लिखोगे दिस इज करेक्ट। चलिए अब अपना Apostrophe अब जाके पूरा हुआ है ना। अब आ जाओ इस कॉलन मार्क पे। बहुत जगह आपने देखा होगा और किसी को समझ में नहीं आता है कब लगाया जाए, कैसे लगाया जाए। किताबों में भी साफ साफ नहीं दिया होता है, लेकिन मैं आपको समझा देता हूँ अपने एक्सपीरियंस से। ये एक आर्टिस्टिक मार्क है, ये ये कुछ भी नहीं है, एक फ्लैशिंग साउंड, फ्लैशिंग एरो है ये। मैं आपको समझाता हूँ कैसे। एक सेंटेंस ऐसे देखो, मान लो ऐसा लिखा हो, there are two type of people in the world, there are two types of people in the world. दुनिया में दो तरह के लोग हैं। अब पहला क्या है, which are the rich and the poor. समझे मेरी बात को? क्या हुआ यहाँ पे? कुछ भी नहीं हुआ। हमने दो टाइप ऑफ पीपल को बताया दुनिया में जो है, दो अलग अलग सेंटेंसेस से। इस सेंटेंस को लिखने का एक और तरीका था। अब ऐसा भी लिख सकते थे, there are two type of people in the world, फिर एक लगाते फ्लैशिंग एरो, ये आगे की तरफ जाने वाला, और फिर लिखते the rich and the poor. लेकिन ये जो फ्लैशिंग एरो है ना, आप समझ पा रहे हो इसका मीनिंग क्या है सेंटेंस का? ये फ्लैशिंग एरो क्या बता रहा है? जो बात हमने यहाँ पे की है उस बात का नतीजा ये है। दो तरह के लोग हैं और कौन-कौन से हैं? फ्लैशिंग एरो लगा के बताया, रिच और पुअर। ये फ्लैशिंग एरो निहायत ही इनफॉर्मल होता है, ठीक है। फॉर्मल जगहों पे ये फ्लैशिंग एरो आपको नहीं लिखना है ना, आपको लिखा हुआ मिलेगा। फॉर्मल जगह पे ये फ्लैशिंग एरो की जगह ले लेता है कॉलम। तो आप क्या यूज करेंगे? There are two type of people in the world, colon, the rich and the poor. बस यही है कॉलन। समझे मेरी बात को? फ्लैशिंग एरो को जब भी रिप्लेस करोगे फॉर्मल राइटिंग में, फॉर्मल राइटिंग में आप यूज करते हैं कॉलन को। और कुछ सेंटेंसेस बनाएँगे इस पे। एक कॉलन का एक और यूज भी है, लॉजिकल कंक्लूजन बताने वाला, जैसे the investigation is complete, it was a planned murder. Investigation complete है, ये एक पहले से सोचा समझा हत्या का मामला है, मर्डर है। दो अलग अलग सेंटेंस है, दोनों के अपने अपने पीरियड लगे हुए हैं, इसको बोलते हैं पीरियड, पीरियड, ठीक है। कुछ लोग इसको डॉट बोल देते हैं और कुछ लोग इसको फुल स्टॉप बोल देते हैं, फुल स्टॉप। तो ये जो पीरियड का साइन है या डॉट का साइन है, जो फुल स्टॉप का साइन है, ये बताता है सेंटेंस पूरा हो गया है। तो दो सेंटेंसेस अपने सामने रखे हुए हैं, ये और ये। लेकिन ध्यान से देखो, दोनों सेंटेंसेस जो हैं आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। कैसे? इन्वेस्टिगेशन पूरी हो गई है और ये उसका नतीजा है। समझे ना, वही वाली बात, दुनिया में दो तरह के लोग हैं, अमीर लोग और गरीब लोग। वैसे ही इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट हो गई है और ये उसका नतीजा है। जब भी आपको ऐसा केस मिले तब भी आप कॉलन का यूज़ कर सकते हो या फ्लैशिंग एरो का यूज़ कर सकते हो। अब ऐसा लिखो, the investigation is complete, colon, it was a planned murder, या the investigation is complete, flashing arrow, it was a planned murder. अगर समझ में? तो इस तरीके से आपको कॉलन को यूज़ करना होता है। कभी-कभी ये कॉलम इस तरह से दो दो क्लोजेस को भी आपस में मिला देता है। बस दिक्कत यही है, सेकंड क्लोज जो है फर्स्ट क्लोज का लॉजिकल कंक्लूजन है।
लॉजिकल कंक्लूजन है। चलो अब कॉलम से और आगे बढ़ेंगे, सेमी कॉलम पे आ जाओ। अच्छा, कॉलम पे एक छोटा सा एक एरर का क्वेश्चन भी बनता है। कभी-कभी कॉलन आपको मिल जाएगा वर्ब और उसके ऑब्जेक्ट के बीच में, जो कि गलत प्लेसमेंट है उसकी। जैसे यही वाला सेंटेंस था जो पहले आपको ऊपर करवाया, there are two type of people, types of people in the world, the rich and the poor. लेकिन अब जरा इस सेंटेंस को देखो, the two type of people in the world are the rich and the poor. यहाँ पे टू टाइप ऑफ पीपल आपका सब्जेक्ट है, इन प्रेपोजिशन है, ऑब्जेक्ट है वर्ड, आर वर्ब है, लिंक वर्ब है, अकेले आई हुई है, लिंक वर्ब के बाद सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है the rich and the poor. सीधे सीधे आपने क्या किया, वर्ब और उसके बाद में रखे हुए सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट या ऑब्जेक्ट के बीच में आपने घुसा दिया है कॉलन को। गलत है, मत करना कभी भी ऐसा। कॉलम से पहले जो है ना वर्ब और उसका ऑब्जेक्ट आ जाना चाहिए अगर रखा हुआ है तो। तो कहने का मतलब है ये कॉलम यहाँ गलत है, आप सीधे सीधे इसको यहाँ से निकाल दें और the rich and the poor सीधे सीधे भी लिखाएंगे तो भी ठीक है, या फिर इसको रीफ्रेज करें इस तरीके से ताकि वर्ब और उसका ऑब्जेक्ट पहले आ जाए या सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट पहले आ जाए और बाद में जो बचे वो चीज़ें आप यहाँ पे कॉलम के बाद रखें। तो एक कॉमन सी मिस्टेक है कॉलम के साथ में। चलिए और आगे बढ़ते हैं। आ, ये गलत है दूसरा वाला, फर्स्ट वाला करेक्ट है ना। अब आ जाओ सेमी कॉलन पे। ये तो था कॉलन, कॉलन में क्या था, दो बिंदु लगे हुए थे, ये इस तरह से दो डॉट्स है ना ऊपर नीचे। सेमी कॉलन थोड़ा अलग होता है इससे। सेमी कॉलन होता है इस तरह का, ऊपर तो एक डॉट डॉट और नीचे एक कॉमा है ना, सेमी कॉलन। सेमाई है क्योंकि आधा कॉलन है, पूरा कॉलन नहीं है ये, आधा तो इसकी जगह कॉमा लगा पड़ा हुआ है। तो अब इसको कैसे यूज़ करेंगे भाई, यूज़ नंबर एक, दो क्लोजेस को ज्वाइन करने में। सेमी कॉलन जो है वो दो रिलेटेड क्लोजेस को आपस में ज्वाइन करवा देता है और क्लोजेस जो है इंडिपेंडेंट होने चाहिए। अब कैसे पता लगेगा, एग्जाम्पल को देखो आप practically. I saw a little girl in the park, मैंने पार्क में छोटी सी बच्ची को देखा। She was singing a song, वो एक गाना गा रही थी। अब देखो ये दोनों को, दोनों सेंटेंस इंडिपेंडेंट है, ये और ये बिल्कुल इंडिपेंडेंट सेंटेंस है, लेकिन दोनों आपस में रिलेटेड है। पार्क में गया, दो काम किए, बच्ची को देखा और बच्ची गाना गा रही थी। चाहूँ तो इन सेंटेंसेस को मैं जोड़ सकता हूँ किससे, एंड कंजंक्शन से। मैं क्या लिखूँ, I saw a little girl in the park comma and she was singing a song. पिछली क्लास में आपको सिखा चुका हूँ मैं फैन बॉयज कंजंक्शंस क्या होती हैं, है ना। For and nor but और येट सो, इंडिपेंडेंट क्लोजेस को मिलाती हैं और हमेशा अपने पहले कॉमा लेती हैं, ठीक है। तो ये कॉमा वाला सिस्टम आप समझ गए ना। अब यहीं से हमारा सेमी कॉलन का यूज निकलता है। सेमी कॉलन क्या करता है, fan boys conjunction, fan boys conjunction इनकी ज़रूरत को ख़त्म कर देता है और कोमा को भी निकलवा देता है। ये खुद कोमा और फैन बॉय कंजंक्शन की जगह आ जाता है और दोनों सेंटेंसेस को बिना कंजंक्शन के जोड़ देता है।
तो मैं कैसे लिखूँगा? The I saw a little girl in the park semicolon she was singing a song. आ गया समझ में? बिल्कुल सिंपल सा रूल है इसका। फैन बॉयज़ कंजंक्शन जो कि इंडिपेंडेंट क्लोजेस को मिलाती हैं, जो अपने पहले कॉमा लेती हैं, ऐसी कंजंक्शंस के मिलने वाले सेंटेंस, जब भी ऐसे दो सेंटेंस मिल जाएँ तो इस तरह से किसी भी फैन बॉय से जुड़ पाते हों। आप फैन बॉय से जोड़ने की बजाय कॉलम यूज़ कर लें और दोनों सेंटेंस को अपने आप बिना कंजंक्शन के जोड़ दें। अब आप पूछोगे सर तीनों में से सही कौन सा है? ये ज़्यादा सही है, ये ज़्यादा सही है, ये ज़्यादा सही है। तो इनका छोटा सा फॉर्मूला है। सबसे वीक होता है कॉमा, ये जो आप देख रहे हो ना, ये ये है वीकेस्ट, ठीक है। इससे थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग होता है कॉलन, और इससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है क्या, ये वाला फुल स्टॉप यानी कि पीरियड। तो अगर आप वीक तरीके से लिखना चाह रहे हो अपने सेंटेंस को तो ऐसे थोड़ा सा हार्ड चाहिए, स्ट्रॉन्ग चाहिए आपको अपना जो है एम्फेसिस, तो सेमी कॉलन, नहीं तो आप यूज़ करें फुल स्टॉप को। तो ये इन तीनों का आपस का जो है इक्वेशन है। चलो अब इस कॉलम पे कुछ और देखते हैं, सेमी कॉलन पे। सेमी कॉलन के साथ में कॉमन सी मिस्टेक ये होती है कि कंजंक्शन यूज़ कर देते हैं लोग, जैसे the guest have arrived the ceremony was to begin. मेहमान लोग पहुँच चुके थे, सेरेमनी यानी कि जो फंक्शन था वो शुरू होने वाला था। दोनों सेंटेंस जुड़े हुए हैं। मैं इन सेंटेंसेस को चाहूँ तो एंड से जोड़ सकता हूँ, the guest had arrived and the ceremony was to begin. अब मैं कॉलन लगाना चाहूँ तो मैं ऐसे लिख दूँ, मान लो the guest had arrived semicolon and the ceremony was to begin. तो ये कॉमन सी मिस्टेक है जो बहुत लोग करते हैं। देखो मैंने पहले ही बताया था, कॉलन जो है ना इस कॉमा और इस कंजंक्शन दोनों की जगह लेगा। कॉलन सेमी कॉलन बोल रहा हूँ मैं यहाँ पे, है ना, कॉलन बोल रहा हूँ, सेमी कॉलन समझ लेना। सेमी कॉलन कॉमा और कंजंक्शन दोनों की जगह लेता है। तो ये कॉमा तो निकाल दिया, कंजंक्शन कहाँ से आ गई, कंजंक्शन भी निकाल। तो आपको लिखना चाहिए the guest had arrived semicolon the ceremony was to begin. समझ गए? चलो अब सेमी कॉलन का एक और रूल आपको करवा देता हूँ। लास्ट में सेमी कॉलन के बाद में जो वर्ड आ रहा है वो कैपिटल रखा जाए या स्मॉल रखा जाए, ये अपने को चेक करना है, ठीक है। देखो फॉर्मूला बिल्कुल सिंपल सा है। सेमी कॉलन के बाद में जो वर्ड आ रहा है उसका पहला लेटर कभी भी कैपिटलाइज नहीं करेंगे, सिवा किसके, जब वो कोई प्रॉपर नाउन हो या कोई एक्रोनिम हो। जो ऊपर आप सीख के आए हो ना कैपिटलाइजेशन का फॉर्मूला, वही यहाँ लगाना है। सेमी कॉलन के बाद में जनरली आपको कैपिटलाइज नहीं करना है। अगर वो प्रॉपर नाउन निकल आए या एक्रोनिम निकल आए, आरबीआई निकल आए, है ना, या डीवीडी निकल आए या सीडी निकल आए या कोई प्रॉपर नाउन निकल आए, बॉलीवुड निकल आए, तो उस केस में तो बड़ा रखना है। वैसे कोई भी केस हो उसमें छोटा ही रखा जाएगा। जैसे सेंटेंस है the tongue is boneless it can break bones. जीभ जो है बोनलेस होती है, जीभ में कोई बोन्स नहीं होती है, लेकिन ये बहुत सारी हड्डियों को तोड़ सकती है। आप अपनी जुबान से लोगों को तोड़ सकते हो, कहने का मतलब ये।
समझ गए? दोनों सेंटेंस अलग अलग हैं, पर दोनों आपस में कनेक्टेड हैं। और अगर इनको कनेक्ट किया जाए तो बट कंजंक्शन से आप जोड़ सकते हो, क्योंकि दोनों कॉन्ट्रास्ट बता रहे हैं। जीभ में हड्डी नहीं, लेकिन हड्डी तोड़ने का दम रखती है, तो बट से जोड़ दिया। अब चाहूँ तो मैं इसको सेमी कोलन से जोड़ सकता हूँ, तो the tongue is boneless semicolon but it can break bones. अब ये गलत है, क्योंकि बट यहाँ पे गलत लगाया हुआ है, बट नहीं आना चाहिए, तो मैं सही करूँगा tongue is boneless it can break bones. लेकिन ये भी गलत है, क्योंकि आई मैंने बड़ा कर दिया। रूल क्या कहता है, सेमी कोलन के बाद छोटा ही रखा जाएगा, तो सही क्या होगा, the tongue is boneless semicolon it can break bones, it का आई छोटा। समझ गए ना? तो मैं आपको पूरा सिस्टमेटिकली बता रहा हूँ कब बड़ा करना है कब छोटा करना है। अब बड़ा करने वाला प्रोसीजर भी देख लो। Infections were rising, PM Modi announced lockdown. Infections बढ़ रहे थे, मोदी साहब ने एक लॉकडाउन को अनाउंस कर दिया। तो infections were rising comma and या so PM Modi locked announced lockdown. Infections बढ़ रहे थे इसलिए मोदी साहब ने लॉकडाउन को अनाउंस किया। आ गई आपकी फैन बॉय कंजंक्शन, कोमा भी आ गया इसके पहले। अब क्या करना है, आपको यहाँ पे इसको निकाल करके पूरा सेंटेंस लिख देना है, लेकिन ये गलत होगा क्योंकि सेमी कोलन आया है, कंजंक्शन को निकाल देना है, कंजंक्शन तो आएगी नहीं। सही करोगे कंजंक्शन को निकाल के तो ऐसा लिख दोगे। आप पूछोगे सर आपने ही तो बताया था पीएम का पी छोटा करना पड़ेगा, कॉलन के बाद सेमी कोलन के बाद छोटा रखते हैं, लेकिन गलती है भाई, पीएम एक डेजिग्नेशन है, एक प्रॉपर नाउन है। Designation, title, proper noun, acronyms, उन सबको क्या रखना है, बड़ा रखना है। तो पीएम का पी बड़ा करो, इस केस में लिखो पीएम मोदी बड़े पी वाला अनाउंस्ड लॉकडाउन। तो ये सेमी कोलन आपका यहाँ पे हो गया है सर फिनिश। अब सेमी कोलन का एक और एडिशनल यूज है, वो मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। कॉलन से जुड़ा हुआ है सेमी कोलन इस वाले लिस्ट के अंदर। सेमी कोलन दो या दो से ज़्यादा आइटम्स को एक लिस्ट में ज्वाइन करवाता है। जैसे the following three types of people are eligible for a booster dose of the COVID nineteen vaccine, है ना। कैसे कैसे कौन कौन से टाइप के लोग हैं, मैंने कॉलम लगा दिया। याद है ना कॉलम क्या कहता है, डैश की बात करता है। तो इस डैश के बाद में मैंने अब उन तीन टाइप के लोगों की बात करना चाहा, तो मैं लिखूंगा पहले टाइप के लोग those who are above the age of sixty. मैं क्या करूंगा इसके बाद में लगा दूंगा एक सेमी कॉलन। दूसरे टाइप के लोग दोज हैविंग कोमोर्बिडिटीज, वो लोग जो बीमार हैं, इसके बाद अगेन एक साइड सेमी कॉलम। फिर तीसरे टाइप के लोग फ्रंट लाइन वर्कर्स। क्या हुआ यहाँ पे, कुछ भी नहीं हुआ। एक लिस्ट बताई गई थी कॉलन के बाद, एक लिस्ट बताई गई थी कॉलन के बाद। तो कॉलन के बाद में अगर कोई लिस्ट आ जाए, कॉलन के बाद में अगर कोई लिस्ट आ जाए, कभी-कभी बिना कॉलन के भी आ जाए लेकिन लिस्ट आ जाए, और लिस्ट में एंट्रीज बड़ी-बड़ी हों, बड़ी-बड़ी हों, ठीक है, एक या दो वर्ड की एंट्री ना हो, पाँच दस दस ऐसे ऐसे बड़े-बड़े वर्ड्स की एंट्री हो, तो ऐसी एंट्रीज को आप मिला सकते हैं सेमी कॉलन से। मान लीजिए एंट्री छोटी होती है या आइटम छोटी होती, पहली आइटम होती चिल्ड्रन, दूसरी आइटम आइटम होती ओल्ड एज पीपल, ठीक है, ओल्ड एज पीपल। और तीसरा होता है फ्रंट लाइन वर्कर्स। दो दो वर्ड की, एक एक वर्ड की। तो उस केस में ये लगाने की ज़रूरत नहीं है, लगा दोगे तो ठीक है, गलत नहीं है, लेकिन हम कोमा को प्रीफर कर लेते हैं, ठीक है ना। तो अगर छोटी छोटी एंट्री हो, उनको लिस्ट में आइटम में मिलाना हो, छोटी छोटी आइटम्स को लिस्ट में ऐड करना हो तो आपको लगाना है कोमा, और बड़ी बड़ी हैं तो सेमी कॉलम लगा सकते हो, और ख़ास करके कॉलन के बाद में तो सेमी कॉलम लगाया ही जाता है। तो ये सर सेमी कॉलन आपका यहाँ पे हुआ है पूरा फिनिश। अब ये क्या करना है, एक चीज़ ध्यान रखना, वही कैपिटलाइज नहीं करना है सेमी कॉलन के बाद में, जो ऊपर बताया था वही फॉर्मूला यहाँ भी लगेगा। ये टी भी छोटा है, ये टी भी छोटा है और ये एफ भी छोटा है। सेमी कॉलन के बाद में चीज़ों को कैपिटलाइज ना करें। चलो नेक्स्ट आ जाओ, हाइफन पे कैसे यूज़ करना है। देखो ये होता है हाइफन, तीन तरह के हैं ये। एक है ये छोटा वाला जिसको बोलते हैं हाइफन, छोटा सा डैश। एक बड़ा वाला है इसको बोलते हैं एन डैश, और एक और बड़ा वाला है इससे भी बड़ा एम डैश। ये मैंने थोड़े ज़्यादा बड़े बना दिए, इतने बड़े नहीं होते हैं ना, बस आप इनका साइज़ का जो है सीक्वेंस समझ लें। हाइफन कैसे यूज़ करना है ये अभी मैं आपको सिखा दूंगा। एन डैश को सीखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हाइफन ही एन डैश है, गंगाधरी शक्तिमान है। कुछ आर्ट आर्टिस्ट जो हैं, कुछ ऑथर्स या कुछ राइटर्स जो हैं एन डैश को यूज़ कर लेते हैं हाइफन की जगह पे, ठीक है। और तीसरा होता है एम डैश, ये बहुत बड़ा होता है, इसका अलग ही यूज़ है। हाइफन से पहले और बाद में कोई स्पेस नहीं आता, इसके पहले और बाद में स्पेस आपको मिलेगा, ठीक है। इन दोनों के कोई स्पेस नहीं दिया जाता दोनों वर्ड्स के बीच में। मान लो कोई वर्ड लिखा आपने ए, दूसरा वर्ड लिखा बी, हाइफन और एन डैश के बीच में, इन दोनों के बीच में स्पेस नहीं आएगा। लेकिन एम डैश लिखोगे ना तो स्पेस आपको यहाँ भी और यहाँ भी देना पड़ेगा। चलिए हाइफन यूज़ करते हैं कंपाउंड मॉडिफायर को जोड़ने के लिए। कंपाउंड मॉडिफायर क्या होता है अभी प्रैक्टिकली अपने देख लेते हैं। एडजेक्टिव या एडवर्ब को बोलते हैं compound modifier. He jumped off a fifty foot ladder, वो 50 फीट की या 50 फुट की लैडर से कूद गया, जंप ऑफ कर गया। अब मुझे बता दो लैडर नाम का नाउन इसके लिए 50 फीट क्या काम कर रहा है? सर ये 50 फुट इस लैडर के बारे में बता रहा है। इसमें कितने वर्ड्स हैं? इसमें सर दो वर्ड्स हैं। जैसे ही ये दो वर्ड्स का काम कर रहा है ये बन गया कंपाउंड, और जैसे ही इसने इसको मॉडिफाई किया एडजेक्टिव बन के ये बन गया मॉडिफायर। तो कंपाउंड मॉडिफायर क्या है? ऐसे एडजेक्टिव्स या ऐसी एडवर्ब्स जिनमें एक से ज़्यादा वर्ड्स होते हैं, इनको हमेशा हाइफनेट किया जाता है। इनके बीच में क्या लगाया जाएगा सर? हाइफन लगाया जाएगा, ठीक है। अब ये स्पेस आप देख रहे हो, ये लगेगा नहीं, ये स्पेस बीच में आएगा नहीं, 50 फुट बिना स्पेस के आएगा, है ना। मैं तो अब चिपका तो सकता नहीं उनके साथ में, बस आप यूँ समझ लो ये 50 फुट है, बीच में कोई स्पेस दोनों के नहीं है। एक और सेंटेंस बनाते हैं और अच्छे समझ पाओगे। He jumped off a 50 foot high ladder, वो 50 फीट की ऊंची लैडर से कूद गया, है ना। अगेन 50 फुट हाई क्या है? कंपाउंड मॉडिफायर है। तीन वर्ड्स हैं इसमें, एक दो तीन, तो एक तो बन गया है कंपाउंड, दूसरा लैडर के बारे में, नाउन के बारे में उसकी विशेषता बता रहा है तो बन गया एडजेक्टिव, तो कंपाउंड एडजेक्टिवल मॉडिफायर। तो कंपाउंड मॉडिफायर के लिए क्या करते हैं सर? उसके साथ एक ही सलूक किया जाता है, उसके बीच में हाइफन लगाया जाता है।
क्लियर हो गया मामला इतना? बस यही है हाइफन का मामला। ये जो हाइफनेटेड एडजेक्टिव है, यही मैं आपको बार बार करवाता हूँ एडिटोरियल्स में। यहाँ पे फुट लिखा है, सिंगुलर लिखा है फुट को, पचास होने के बावजूद हमने फीट नहीं लिखा, समझ रहे हो ना? यहाँ पे अगर मीटर्स होता तो भी गलत हो जाता, मुझे मीटर ही लिखना था, एस नहीं लगाना था। हाइफनेटेड एडजेक्टिव जब एक से ज़्यादा वर्ड से बनने वाला एडजेक्टिव आपको मिल जाए और उस बीच में उसके हाइफन लग जाए तो उसके बाद में हमेशा सिंगुलर नाउन यूज़ किया जाता है। इसलिए फीट की जगह पे फुट यूज़ कर रहा हूँ। अगर मीटर लिखा होता तो मीटर ही लिखता, एस के बिना मीटर्स नहीं लिखता। बढ़े आगे, चलो और बनाओ एक sentence. OYO is famous for its couple friendly hotels. OYO rooms जो हैं, ओयो होटल जो हैं, वो कपल फ्रेंडली होते हैं, है ना? कपल्स के लिए ऐसे होटल जो है बड़े सूटेबल होते हैं। तो क्या करेंगे भाई, यहाँ पे होटल्स नाम के नाउन के लिए कपल फ्रेंडली नाम का मॉडिफायर यूज़ किया हुआ है। मॉडिफायर में क्यों है कंपाउंड? क्योंकि एक वर्ड है कपल, दूसरा वर्ड है फ्रेंडली। जब ये पूरा मॉडिफायर होटल्स को मॉडिफाई कर रहा है नाउन को, तो ये एडजेक्टिवल मॉडिफायर बन गया। अगर ये एडजेक्टिवल मॉडिफायर है, कंपाउंड है, तो बीच में डैश लगा दो। बस यही हाइफन का रूल है, है ना? चलो अब इसके एक्सेप्शन देखेंगे। हाइफन को तब यूज ना करें जब कंपाउंड मॉडिफायर किसी नाउन के बाद आया हो। OYO hotels are couple friendly. आपने क्या किया सर, कपल फ्रेंडली देखा, होटल्स के लिए आया हुआ है, बीच में हाइफन लगा दिया और बोल दिया ये कंपाउंड मॉडिफायर है, इसलिए हमने इसके बीच में हाइफन लगाया है। ध्यान देना, रूल यही कह रहा है, जब जब कंपाउंड मॉडिफायर, जब जब कंपाउंड मॉडिफायर नाउन को फॉलो करते हैं, पहले नहीं आ रहे, पहले नहीं आ रहे, बाद में आ रहे हैं, उस केस में हाइफन नहीं लगाया जाता है। तो ये कंपाउंड मॉडिफायर बिना हाइफन के आएगा, आप लिखोगे इसको OYO hotels are couple friendly. समझ में आ गया? बस यही होता है हाइफन सर इंग्लिश में, इतना ही हाइफन का पूरा फॉर्मूला है। अब आ जाओ हाइफन का, आ, मैं आपको एक छोटा सा एक चार्ट सा बना के देता हूँ। कुछ वर्ड्स इंग्लिश में ऐसे हैं जो हमेशा हाइफन्स के साथ यूज होते हैं, ठीक है, उनकी लिस्ट आपके सामने है। तो सबसे पहला आइटम है इस लिस्ट में सारे के सारे नंबर्स 21 से लेकर के 99 तक। मान लीजिए एक नंबर है 22, ठीक है, 22 लिखा किसमें हुआ? वर्ड्स में, ध्यान रखना वर्ड्स में। अगर वर्ड्स में लिखा हुआ है तो बीच में 22 के एक हाइफन आएगा। मान लीजिए एक नंबर है 85, 85 वर्ड्स में लिखा हुआ ना, तो इसके बाद में एक हाइफन आएगा। 88, अब ऐसे मत लगाया ना बीच में हाइफन है ना, 8 हाइफन 8 वर्ड्स में लिखे हों 21 से लेकर के 99 तक के नंबर्स, बीच में आता है क्या उनके हाइफन। ये तो होगी फर्स्ट आइटम। सेकंड आइटम है ये सारे फ्रेजेस, जैसे कि सेल्फ रिस्पेक्ट है ना। सेल्फ रिस्ट्रेंट का मतलब क्या होता है? खुद पे आत्मसंयम बोलते हैं इसको, है ना, खुद के ऊपर डिसिप्लिन। चेक इन है, चेक इन का मतलब होता है कहीं होटल वोटल में जब आप बुक करते हैं तो वहाँ जब पहुँचते हैं तो आप चेक इन करते हैं। Father in law, mother in law, brother in law, ये सब इन लॉ वाले वर्ड्स भी हाइफन लेंगे। फिर ईमेल है, इसके बीच में भी हाइफन दिखा मिलेगा आपको। अप टू डेट है, वन हाफ है, वन हाफ मतलब आधा।
लॉन्ग टर्म है, रिस्क फ्री है, ओवर द काउंटर है, ये सारे ऐसे फ्रेज हैं जो अपने बीच में हाइफन लेते हैं। आपको प्रैक्टिस करना है इनकी। कितने बताए मैंने आपको? तीन, चार चार, आठ, दस, बारह फ्रेज है ना, ये तो आपको याद रह ही जाएगा। तो आठ दस फ्रेज मैंने आपको बता दिए, और भी मिले तो उस लिस्ट में ऐड करते जाओ। जैसे जैसे राइट करते जाओगे आपको ये फ्रेजेस दिमाग में बैठते जाएंगे, बीच में हाइफन लगाना इनके ज़रूरी होता है। अब कैसे दिमाग में बैठेंगे, देखो बार बार नोट्स देखने पड़ेंगे, हर थोड़े दिन में पंक्चुएशन के नोट्स निकाल लिए, आपकी अंडरस्टैंडिंग और डेवलप होगी। हर बार जब आप लिख, दस दिन लिख लो आप, है ना, और दसवें दिन फिर इस वीडियो को चलाना, आपकी अंडरस्टैंडिंग और बेहतर आएगी इसी वीडियो से। तो नोट्स को देखते रहो बार बार, वीडियो पर टाइम वेस्ट नहीं करना है, अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करते रहो, और इसके ज़रूरी है प्रैक्टिस, राइटिंग प्रैक्टिस आपको करनी होगी। तो ये सर हो गया हाइफन। अब लास्ट बचा अपने पास एम डैश, ठीक है। एम डैश क्या एक आर्टिस्टिक वे होता है एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन को ऐड करने का एक सेंटेंस में, और जनरली ये पेरेंथीसिस यानी कि कोमा या फिर एक अपोजिटिव या रिलेटिव क्लोज के लिए यूज़ किया जाता है। अब बड़ी बड़ी बातें हैं, ये प्रैक्टिकली देखेंगे क्या होता है। मान लीजिए एक सेंटेंस हो, most important things in life, health and relationship can not be bought by money. ज़्यादातर इंपॉर्टेंट थिंग्स जो है लाइफ में, या सबसे ज़्यादा, अगर द लगा दूँ तो उसका मतलब है सबसे ज़्यादा, और द ना लगाऊँ तो मतलब ज़्यादातर। तो ज़्यादातर इंपॉर्टेंट थिंग्स जो हैं जो अपने जीवन में, जैसे कि हेल्थ और रिलेशनशिप, वो नहीं खरीदी जा सकती पैसे से। पैसे से आपको हेल्थ नहीं मिलेगी, पैसे से आपको दवा मिल जाएगी, है ना, हेल्थ नहीं मिलेगी। पैसे से रिलेशनशिप नहीं मिलेगी, पैसे से आपको नकली दोस्त मिल जाएंगे। तो कहने का मतलब है इस एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन को जिसको आपने रखा है पेरेंथीसिस में, पेरेंथीसिस क्या होता है? ब्रैकेट्स, जिसको आप ब्रैकेट बोलते हो ना आसान भाषा में, उसको कॉम्प्लिकेटेड या स्टैंडर्ड लैंग्वेज में बोला जाता है पेरेंथीसिस। पेरेंथीसिस इसको अगर आप प्लूरल बनाओगे तो थीसिस का I S निकाल के पीछे ई एस लगा देते हो। ये वही क्राइसिस वाला वर्ड है, याद है ना आपको, क्राइसिस, बेसिस, बेसिस। तो ये बेसिस क्राइसिस की तरह पेरेंथीसिस, इसका भी ई एस लगा के प्लूरल बनाया जाता है। पेरेंथीसिस मतलब ब्रैकेट। तो अगर ब्रैकेट के बीच में कोई इंफॉर्मेशन सेंटेंस में डालनी हो, आप डाल सकते हो, लेकिन उसको आर्टिस्टिकली अगर दिखाना हो तो एम डैश का यूज़ करें, बड़े वाले डैश का। तो मैं कैसे लिखूँ सेंटेंस को? मैं लिखूंगा most important things in life dash health and relationships dash can not be bought by money. आया समझ में? Additional information in a sentence M dash के इस्तेमाल से डाली जाती है और ये बहुत आर्टिस्टिक वे है। ये ज़रूरी नहीं है आप एम डैश को यूज़ करो, लेकिन अगर आप करना सीख गए, को इससे आप ऊपर आ गए, इसके ऊपर आ गए ना आप, तो आप समझ लो राइटिंग आपकी इवॉल्व हो रही है धीमे धीमे। एक और सेंटेंस आपको बना के दिखाता हूँ, आपको आइडिया लगेगा। Her elder brother Peter who is a journalist is missing. उसका बड़ा भाई पीटर जो कि एक जर्नलिस्ट है, पत्रकार है, खोया हुआ है, इज मिसिंग। अब ये बीच में क्या है? रिलेटिव क्लोज है।
हु से जर्नलिस्ट तक। रिलेटिव क्लोज जो हु या विच से शुरू होते हैं, अपने आगे कॉमा लेते हैं। और यहीं पे आपका काम आता है एम डैश। क्या करो, कॉमा को निकाल दो, लिख दो हर एल्डर ब्रदर। देखो एक तरीका और भी था, इस रिलेटिव क्लोज को आप अपोजिशनल फ्रेज भी बना सकते थे। हु इज़ अ जर्नलिस्ट को निकाल के यहाँ से हु इज़ को अ जर्नलिस्ट भी लिख सकते थे, है ना, ऐसे भी। तो दोनों तरीके से लिख सकते हो, लेकिन एम डैश कैसे लगेगा, हर एल्डर ब्रदर, अब यहाँ पे लगेगा डैश इधर भी और डैश इधर भी, who is a journalist is missing. तो चाहे तो अपोजिशनल फ्रेज हो, चाहे रिलेटिव क्लोज हो, दोनों ही केस में एम डैश को लगाएँ और कोमास को निकाल दें। आप चाहो तो यहाँ से ऐसे इसको निकाल के ऐसा भी लिख सकते हो, her elder brother dash a journalist dash is missing. समझ गए? यहाँ पे आपका पंक्चुएशन होता है सर पूरा। अब बारी है आपके क्विज की। फर्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने। आराम से इस सेंटेंस को पंक्चुएट करो, पूरे मन से देखो कहाँ पे कौन सा पंक्चुएशन मार्क आपको लगाना है। सब मार्क्स आप सीख चुके हो, गलती होगी पर गलती आपको समझ में आनी चाहिए। अभी मैं आपको आंसर्स दिखाऊंगा तो समझ में आने चाहिए, है ना। तो ये फर्स्ट सेंटेंस है, इसका स्क्रीनशॉट ले लें आप। ये हो गया आपका सेकंड सेंटेंस, बड़ा आसान सा छोटा सेंटेंस है, ठीक है, इसको भी पंक्चुएट करें। थर्ड है, ये बड़ा वाला है लेकिन ईजिली पंक्चुएट हो जाएगा, इसमें ज़्यादा कुछ करना नहीं है। स्क्रीनशॉट ले लो इसका। ये आपका फोर्थ है, आराम से स्क्रीनशॉट लो इसका। यहाँ भी गलती मिलेगी, पंक्चुएशन सही से करना है, कर देना। और ये है आपका लास्ट, अब दिखाने जा रहा हूँ फिफ्थ, ठीक है। पांचों को पंक्चुएट करो, पूरे मन से करना। गलती होना, गलती होना सबसे अच्छी बात है, क्योंकि आज गलती करोगे तो अभी सीख लोगे, है ना। सबसे बुरी बात उसकी है जो मतलब करने नहीं चाहता, मेहनत करके राजी नहीं है, तो आप नहीं सीख पाओगे। मैं आपको लिख के देने को तैयार हूँ। जो लोग अभी अपने कोर्स के अंदर मेंबर्स हैं, कोर्स के स्टूडेंट्स हैं, उनको मैं लाइव वीडियो इसी के बाद डालने वाला हूँ। उस वीडियो के अंदर आपको इसका सोल्यूशन मिल जाएगा, कैसे कैसे करना है देख लोगे आप। और ये पांचों के आंसर्स मैं आपको यहीं दिखा रहा हूँ। यूट्यूब पे हो तो आप इनके आंसर से यहीं मैच कर लो। जितनी भी जगह मैंने करेक्शन की है आउट ऑफ टेन या ट्वेल्व टाइम्स, आप कितनी करेक्शंस को पकड़ पाए मुझे ज़रूर से बताएं कमेंट्स में। अगर आपको समझ में ना आया हो कोई पंक्चुएशन तो भी डालना कमेंट्स में, मैं कोशिश करूँगा वहीं पे आपको रिप्लाई करूँ। करो कोशिश, है ना, करके सीखोगे। कोर्स वाले अभी आ जाओ, थोड़ी देर के अंदर वीडियो आपको मिल जाएगी, आधे घंटे के अंदर पंद्रह बीस मिनट में ये सारे के सारे पंक्चुएशन मैं आपको लाइव करवा देता हूँ। कोई भी क्वेरी हो कोर्स रिलेटेड, ये नंबर है व्हाट्सअप, इस पर आप रिप्लाई कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, टीम आपको समझा देगी कोर्स कैसे मिलेगा, कहाँ से मिलेगा, क्या प्राइस है, है ना, क्या क्या कॉन्टेंट है, everything is available. Until then, एक like and share, signing out.